Hello friends, welcome to my channel Bharat Technical Hub. मैं हूं अनुज। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे यूआरएल क्या होता है, यूआरएल के क्या बेनिफिट्स है और कैसे हम अपने यूट्यूब यूआरएल को एनेबल करते हैं। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, specially for the new YouTubers. उन्हें जानना बहुत ज़रूरी है कि यूआरएल को हम कैसे एनेबल करते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर दीजिए। चलते हैं वीडियो की तरफ। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करेंगे यूआरएल होता क्या है। यूआरएल की फुल फॉर्म होती है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। ये एक वेब एड्रेस होता है जो यूज होता है मार्केटिंग पर्पज के लिए। तो बात करेंगे कि custom URL क्या होता है। custom URL एक यूनिक वेब एड्रेस होता है जो यूज किया जाता है अपने बिजनेस को प्रमोट करने के लिए, अपने चैनल को प्रमोट करने के लिए, अपनी किसी भी सोशल आईडी को प्रमोट करने के लिए। हमारी जितनी भी सोशल नेटवर्किंग साइट्स है, फेसबुक, ट्विटर, यूट्यूब, ये सब मौका देती है अपने यूआरएल को कस्टमाइज करने का। तो कस्टमाइज करने से मतलब है जो बाय डिफॉल्ट यूआरएल होता है हर वेबसाइट्स का इंटरनेट पे, उसको हम चेंज करते हैं अपनी सुविधा के अकॉर्डिंग और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। हम उसमें अपना जो चैनल का नाम है, अपने बिजनेस का नाम है, वो डाल देते हैं। उससे हमें बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं। क्या क्या बेनिफिट्स कस्टमाइज यूआरएल से होते हैं वो मैं आपको अभी आगे बताऊंगा। सबसे पहले बात करेंगे यूआरएल के क्या क्या नाम होते हैं। यूआरएल को हम कस्टमाइज यूआरएल के नाम से जानते हैं, दूसरा ब्रांड यूआरएल, तीसरा वैनिटी यूआरएल। ये इसके तीन नाम होते हैं। सबसे जो इंपॉर्टेंट बात है कि जो यूआरएल के बेनिफिट्स है वो क्या क्या होते हैं। तो जो सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट बेनिफिट्स है कस्टमाइज यूआरएल का वो है remember, means easy to remember. ये जो हमारा यूआरएल है इसे हम आसानी से याद रख सकते हैं। जो बाय डिफॉल्ट यूआरएल हमारी यूट्यूब की तरफ से हमें मिलता है वो आपकी स्क्रीन पे नीचे के साइड में 1 नंबर पे दिख रहा होगा। वो बहुत लेंदी होता है, बट जब हम उसे कस्टमाइज कर देते हैं तो हम उसे छोटा कर लेते हैं, हम उसमें अपने चैनल का नाम भी डाल देते हैं। तो उस यूआरएल में हम कुछ अपने न्यूमेरिकल वर्ड्स भी डाल देते हैं। तो इसका जो सबसे बड़ा फायदा है वो यही है, ये बहुत छोटा होता है जिसकी वजह से ये रिमेंबर या याद रखना भी बहुत आसान होता है। इसका जो दूसरा फायदा है वह है इजी टू शेयर, मतलब छोटा होता है ये यूआरएल जिसकी वजह से हम इसको आसानी से किसी के साथ भी शेयर कर सकते हैं। हम छोटा यूआरएल होने की वजह से खुद भी इसको याद रख पाते हैं और इजीली किसी को भी टाइप करके बता सकते हैं, भेज सकते हैं। एक लेंदी यूआरएल याद नहीं रहता, आप स्क्रीन पे देख सकते हो कि जो 1 नंबर पे यूआरएल दे रखा है यूट्यूब ने बाय डिफॉल्ट, वो कितना लेंदी होता है, उसमें अजीब अजीब से वर्ड्स लिखे होते हैं, उसको याद करना इम्पॉसिबल सी बात है। तो जो हमारा कस्टमाइज यूआरएल है हम उसे अपनी सुविधा के अकॉर्डिंग आसान बनाते हैं, जिसकी वजह से हम उसे ईजिली दूसरों के साथ में शेयर कर पाते हैं। जो इसका थर्ड बेनिफिट है वह है इजी टू यूज। छोटा होने की वजह से इस यूआरएल को हम कहीं भी अपने बिजनेस पर्पज, अपनी आईडी को, अपने चैनल को प्रमोट करने के लिए इजीली यूज कर सकते हैं। फोर्थ जो इसका बेनिफिट है वो है ट्रस्टवर्दी। ये बहुत ज़्यादा ट्रस्टवर्दी होता है, कारण इस यूआरएल के अंदर हम अपना चैनल, अपने बिजनेस का नाम डाल देते हैं, जिसकी वजह से जो भी बंदा हमारे बिजनेस या हमारे चैनल से जुड़ा हुआ है वो हमारे इस यूआरएल पर इजीली ट्रस्ट कर सकता है। एक जो कस्टमाइज यूआरएल होता है वो ज़्यादा ट्रस्टवर्दी होता है। जो बाय डिफॉल्ट यूआरएल दिया जाता है, फॉर एग्जांपल यूट्यूब के द्वारा आप देख सकते हो फर्स्ट नंबर पे, वो बहुत लेंदी होता है, वो बड़ा अटपटा लगता है। कहीं ना कहीं जो भी व्यूअर्स होता है और जो भी बंदा हमारे बिजनेस से जुड़ा हुआ होता है वो उस पर ट्रस्ट नहीं कर पाता। तो कस्टमाइज यूआरएल पे ट्रस्ट करना ज़्यादा ईजी होता है। उसका जो फिफ्थ बेनिफिट है वो है इजी टू प्रोनाउंस। आप देख सकते हो कस्टमाइज यूआरएल एक छोटा यूआरएल होता है जिसका प्रोनाउंस करना बहुत इजी होता है। जो फर्स्ट नंबर पे बाय डिफॉल्ट यूआरएल है वो बहुत लेंदी है, उसको तो कोई प्रोनाउंस कर ही नहीं सकता। सो जो इसका लास्ट एंड सबसे इंपॉर्टेंट बेनिफिट है यूआरएल का वो है help in branding, help in promotion. ये यूआरएल आपके चैनल को, आपके बिजनेस को, आपके प्रमोशन में हेल्प करेगा। मींस कहीं ना कहीं आपके चैनल का, आपके बिजनेस का ये प्रचार करता है। क्यों? क्योंकि कस्टमाइज यूआरएल में मोस्टली हम अपने बिजनेस का, अपने चैनल का नाम डाल देते हैं, जिसकी वजह से हमारा इससे प्रचार भी होता है। जब जब हम किसी के साथ में या सोशल साइट्स पे इसको शेयर करते हैं तो हमारे बिजनेस का, हमारे चैनल का प्रमोशन, प्रचार भी होता है। सो फ्रेंड्स, अब मैं आपको समझाऊंगा कि कैसे हम YouTube URL को कस्टमाइज करते हैं।
कैसे हम कस्टमाइज करते हैं इसको समझाने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो कस्टमाइज यूआरएल है उसकी कुछ Eligibility होती है। मतलब जो भी नया यूट्यूबर होता है उसका जो यूआरएल है वो कैसे कस्टमाइज होता है, कैसे यूट्यूब उसको अलाउ करती है कि अब आप अपने यूआरएल को कस्टमाइज कर सकते हैं। तो इसकी 3-4 कंडीशन होती है, वो कंडीशंस क्या क्या है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। इसकी मेनली 4 कंडीशंस होती है जो यूट्यूब ने सेट की है। पहली कंडीशन है हैव 100 और मोर सब्सक्राइबर्स। आपके चैनल पर मिनिमम 100 सब्सक्राइबर होने चाहिए, तभी आप अपने यूआरएल को कस्टमाइज कर सकते हो।
Second, be at least 30 days old. आपका जो चैनल है वो 30 दिन पुराना कम से कम होना चाहिए। Fourth, have an uploaded profile picture. आपके चैनल पर आपकी प्रोफाइल पिक लगी होनी चाहिए। Fourth, have uploaded banner image. आपके चैनल की जो बैनर इमेज है वो भी अपलोडेड और उस पर लगी होनी चाहिए। ये चार कंडीशंस जब आप फुलफिल कर लेते हो तो you are eligible for customize URL।
So friends, सबसे पहले आपको गूगल ओपन करना है। गूगल पे आपको लिखना है youtube.com। उसके बाद आपको गो कर देना है। गो करने के बाद में आपका जो चैनल है अगर वो ऑलरेडी लॉगिन है वो ओपन हो जाएगा। उसके बाद में आपको चेक करना है कि ये डेस्कटॉप साइट में खुला हुआ है या नहीं। मेरा तो खुला हुआ है, अगर आपका ओपन नहीं है तो आप डेस्कटॉप साइट में इसको ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद में आप इधर राइट साइड में जाओगे, आपका लोगो दिखा हुआ है। लोगो में जहाँ पे आपका लोगो दिख रहा है चैनल का, वहाँ पे आप क्लिक करोगे, आपको एक ऑप्शन दिखेगा your channel सबसे टॉप में, आप उस पर क्लिक कर दोगे। Your channel पे क्लिक करने के बाद में आपके सामने एक ऑप्शन आएगा कस्टमाइज चैनल। कस्टमाइज चैनल पे ओके कर दोगे। जैसे ही आप कस्टमाइज चैनल पे ओके करोगे, प्रेस करोगे, तो आपके सामने एक स्क्रीन पे तीन ऑप्शन आएंगे, लेआउट, ब्रांडिंग और बेसिक इंफॉर्मेशन। आपको बेसिक इंफॉर्मेशन पे क्लिक करना है। बेसिक इंफॉर्मेशन पे क्लिक करने के बाद आप नीचे की तरफ देखोगे, आपको दिख रहा है चैनल URL। ये जो URL आपको नजर आ रहा है स्क्रीन पे, ये जो URL है ये बाय डिफॉल्ट URL है जो YouTube ने मेरे चैनल को दिया है। उसके नीचे एक लाइन लिखी हुई है, set a custom URL for your channel. अब मैं अपने चैनल के लिए अपनी मनपसंद का URL क्या करता हूँ, सेट करता हूँ। अब आप देख सकते हो कि जो मेरा URL है कस्टमाइज URL, उसमें मेरा चैनल का नाम लिखा हुआ है Bharat Technical Hub. मीन्स ये मेरा कस्टमाइज URL है। ये ज़्यादा अटपटा भी होता है कई बार, वो तब होता है जब सेम नाम से YouTube पे बहुत सारे चैनल होते हैं, उस केस में ये थोड़ा अटपटा बन के आता है। मेरे नाम का और कोई चैनल YouTube पर नहीं है, जिसकी वजह से ये बहुत सिंपल है। मैं चाहूँ तो इसमें कुछ भी लेटर्स या नंबर्स ऐड कर सकता हूँ, बट मैं नहीं करूँगा। मेरा ऑलरेडी बहुत अच्छा कस्टमाइज URL by default बन के आया है, तो मैं इसी को ही सेलेक्ट करूँगा। और सेलेक्ट करने के बाद में मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया और आप देख सकते हो एक ऑप्शन आ रहा है टॉप में राइट साइड में पब्लिश का। मैं यहाँ से इसको पब्लिश कर दूंगा। पब्लिश पे क्लिक करने के बाद में मैं इसे कंफर्म कर दूंगा। कंफर्म करने के बाद में आप देख सकते हो कि जो मेरा URL है कस्टमाइज URL वो रेडी हो चुका है और जो हमारा चैनल URL है बाय डिफ़ॉल्ट जो मिला था वो आपको ऊपर नज़र आ रहा है और मेरा जो कस्टमाइज URL है वो नीचे नज़र आ रहा है। सो फ्रेंड्स, ये थे वे स्टेप्स जिनके थ्रू हम अपना YouTube URL को कस्टमाइज कर सकते हैं।
सो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना, अपने फ्रेंड्स के हाथ में शेयर कर देना। ऐसे ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग वीडियोस आपके लिए लाता रहूँगा, मेरे चैनल पे बने रहिए। Thank you, bye bye, जय हिंद, जय भारत।